एक आज Hyderabad का घटना बताने जा रहा हूँ कि Hyderabad में एक पुजारी अपना जो गर्लफ्रेंड है, जो प्रेमिका है, खुद का ऐसे दुनिया के सामने दिखाया कि मैं कुछ गुनाह किया है नहीं। Hyderabad का इस पुजारी का नाम है साई सूर्या किसना। वो खुद अपना प्रेमिका का मर्डर करता है, उसको गटर में फेंक देता है। आप साइड में फ़ोटो दिख रहे हो फेंकने के बाद खुद कंप्लेन करता है कि ये तो मैं नहीं किया, इस मेरा लाभ गर्लफ्रेंड जो है लापता है और गायब है। तो उसके बाद जब सीसीटीवी फुटेज चेक किया गया और भी जो पुलिस पूरा डिटेल्स जब खंगालना शुरू किया, तब पता चला ये खुद मर्डर किया है करके गटर में फेंक दिया है। अभी तो Bageshwar धाम कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि उसका मतलब बिरादारी का है ना, उसका खुद का मतलब क्या बोले, ये भी पुजारी वो भी पुजारी, तो अभी कुछ नहीं बोलेगा। अभी भारत का उसका खून नहीं खोलेगा, अभी अभी उसको गर्मी नहीं आएगा। जब मुसलमान दिखेगा तभी उसका गर्मी आएगा। मैं आज एक डेटा दे रहा हूँ, जो एनसीआरबी का डेटा है, जो भारत सरकार का जो हिसाब से जो डेटा हर भारतीय के सामने आता है, वो डेटा में अब देखो इकतीस हजार छह सौ सड़सठ जो एनसीआरबी का डेटा हिसाब से 2021 में जो बलात्कार हुआ, उन लिस्ट में ज्यादातर तो हमारा हिंदू बहन का है। भारतीय जो बेटी है वो हिंदू मुसलमान का बात नहीं, हर जो पॉलिटिकल लीडर बात करता है कि भारत का बेटी सुरक्षा को लेके, लेकिन वो काम कहाँ कर रहा है। ऐसे कुछ आ, कानून तो लाए जो जिसमें भारत का बेटी को एक सुरक्षित अच्छा एक कानून मिले कि जिसके जरिए कोई भी पकड़ा गया उसको तुरंत फांसी दे दी जाए, तुरंत उसका आ, क्या बोलूं कुछ भी तरह उसको दुनिया से हटा दिया जाए, तब ऐसे बंद होगा। मैं डेटा दे रहा हूं कि इकतीस हजार छह सौ सड़सठ में राजस्थान में हुआ छह हजार तीन सौ सैंतीस और मध्य प्रदेश में हुआ दो हजार नौ सौ सैतालीस, महाराष्ट्र में हुआ दो हजार चार सौ छियानबे और उत्तर प्रदेश में हुआ जो बोलता है कि इधर कानून व्यवस्था ऐसा है को क्या बोलूं कि हर माफिया का मतलब वो डर डर लग गया, बाबा वो बाबा आ जाएगा मार देगा, जान से मार देगा। उधर हुआ है कितना दो हजार दो हजार आठ सौ पैंतालीस, मतलब समझ सकते हो ना। और दिल्ली में हुआ एक हजार दो सौ पचास। तो ये सब जो हो रहा है, और आ, क्या बोलूं कि ये जो जितना राज्य है इसमें तो बीजेपी का राज्य भी है ना, और बीजेपी का राज्य ही ज्यादा मिलेगा, वो तो सब किसी को मालूम है कि बेटी कैसे सुरक्षित है देश में। और प्रधानमंत्री तो बोलता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन काम कहाँ मोदी जी हो रहा है ये तो एक बार देखो। तो जो एनसीआरबी का डेटा है वो कहता है कि उस डेटा के हिसाब से कि हर घंटे उनचास ऐसे मतलब जो गलत काम करेगा वो सोचता रहता है कि मेरे को अब गलत काम करना है तो इन लोगों को हिम्मत कहाँ से मिल रहा है कि उन लोगों को सजा नहीं दिया जा रहा है। कोई अगर केस हो रहा है जेल हो जाएगा तो उसको मौत का सजा तो नहीं दिया जाएगा ना, वो तो जेल में बिंदास्ते रहेगा। तो अगर इन लोगों को सजा दिया जाए तो इन लोगों का हिम्मत मिलेगा। एनसीआरबी का डेटा है 2021 का, डेली छियासी रेप होता है, बलात्कार होता है डेली। मतलब हमारा देश का राज्य को अगर देखा जाए कि किधर क्या हो रहा है नहीं हो रहा है तो समझ में आएगा क्या हो रहा है। लेकिन इन कुछ नफरती चिंटू और Bageshwar धाम ऐसे कुछ और भी आ जाएगा कि जब आ, आ, कोई बलात्कार मुसलमान करेगा तो हम लोग तो उसको मुसलमान बोलता नहीं, मैं खुद एक मुसलमान हूं, लेकिन अगर कुछ ऐसा करेगा ना, उसका इस्लाम का सजा, उसको जिंदगी जीने का कोई हक नहीं है। भारत सरकार को कोई भी ओलेमा बोलेगा तुम हिंदू भाई को क्या करोगे मालूम नहीं, लेकिन ये जो मुसलमान किया ना इसको सबसे ज्यादा पहले फांसी दो, क्योंकि इसको जिंदा रहने का कोई हक नहीं। लेकिन ये जो बोलता है खून खोलता है साहिल खान ने किया, तो कोई मुसलमान उसका पक्ष में आया कि इसको छोड़ दो, ये कोई अच्छा काम किया है? उसको हर कोई मुसलमान बोलेगा इसको जल्द से जल्द फांसी दिया जाए, क्योंकि इस्लाम में ये बहुत बड़ा गुनाह है, इसको जिंदा रहने का कोई हक नहीं है। लेकिन ये बाबा लोग इधर ही बोलेगा। लेकिन इकतीस हजार छह सौ सड़सठ जो महिला 2021 का जो डेटा है, इसमें कितना मुसलमान किया? ज्यादातर गैर मुसलमान ही किया ना। इन बाबा का तब खून नहीं खोलता है, तब बाबा नहीं बोलता है। संविधान इतना पावरफुल संविधान है जिसमें और भी थोड़ा सुधार लाके इन लोगों को सजा देना चाहिए, लेकिन इसको हिंदू राष्ट्र चाहिए। तो ये जो इकतीस हजार छह सौ सड़सठ जो बेटी का जो बलात्कार हुआ, इसमें ज्यादातर हिंदू बहन ही तो था, तो इसको तुम क्यों सजा नहीं दे पाओ? हिंदू राष्ट्र लाके दे लाओगे तो ये जो है, जो बलात्कारी सब था तो वो सब कौन था? सब पाकिस्तान से आया था, चाइना से आया था, ये देश का ही है ना। तो देश का बेटी के ऊपर उसका गलत नजर है ना, तो तुम सरकार से सवाल नहीं पूछता हो, हिंदू राष्ट्र चाहिए। ये सब क्या हो रहा है, भारत का हर नागरिक को ध्यान देना चाहिए। जिधर ही मतलब हिंदू मुसलमान एंगल होगा, बड़ा बड़ा नेता चल जाएगा। जैसे एक मैं देख रहा था सुधीर चौधरी, मतलब दुनिया का बेस्ट एंकर बोल, बोला जा सकता है उसको, वो हमारा योगी जी जो भारत का सबसे अच्छा सीएम बोला जाता है, उसको पूछता है आप पठान मूवी देखे हो? बोलते हैं हमको टाइम नहीं है बाबा। लेकिन जब the Kerala story जिसमें एक फेक मूवी लाया जाता है कि भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय वो कहता है कि एक काल्पनिक मूवी है, तुम देखना है देखो, पॉपकॉर्न खाना खाओ, लेकिन इसको ट्रू मत मानो। तो वो क्या करता है कि तब बोलता है कि पूरा थिएटर में आके बैठ के देखेगा, न्यूज में देख रहा था। तो ये लोग का मानसिकता ऐसा है। तो भारत का हर नागरिक को इसके बारे में सोचना चाहिए। इस लीडर का चक्कर में आएगा तो नुकसान मुसलमान से ज्यादा भारत का जो हर नागरिक है, जिसमें हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सभी है, सबका नुकसान हो रहा है, सबका बेटी का मतलब बलात्कार हो रहा है, उसमें सभी है।
तो ये जो राजस्थान में छह हजार तीन सौ सैंतीस था वो सब मुसलमान था क्या? हिंदू राष्ट्र का बात करने वालों थोड़ा खुद के जो गिरेबान है ना उसको झुक झांक के देखो कि इन पुजारी भी अभी रेप कर, मतलब रेप किया, क्या किया, कैसे मर्डर किया, अभी तो कुछ दिन बाद खुलासा होगा। लेकिन ये जो साई सूर्या किसना ये कौन है? पुजारी है ना, इसको भी आप मर्डर करने पे मतलब मजा आ गया क्या? तो ये ज्यादा तो सोशल मीडिया पे आ नहीं रहा है। तो हम लोग जो छोटा छोटा मीडिया वाला है जो भारत को मैं अच्छा एक पैगाम देना चाहता है तो वो लोग काम कर रहा है, हर किसी को शेयर करना चाहिए जब भारत का हर नागरिक के पास पहुंचे।